नमस्कार, तो आज मैं हूँ गुवाहाटी में और कल मैं था भूटान में, तो वहाँ की चीज़ों के बारे में मैंने आपको थोड़ा बहुत बताया। और अभी मैं गुवाहाटी में हूँ और कल कहीं और रहने वाला हूँ, तो वो कहाँ वो तो नहीं बताऊँगा, आप देख लीजिएगा। अब देखिए, मैं जब ट्रैवल करते हैं तो एक चीज़ बड़ी मिस होती है, वो है मैचेस, जो कि isl के मैचेस में सही तरीके से देख नहीं पा रहा हूँ, हाईलाइट्स या थोड़ा बहुत देखने को मिल पा रहा है, तो अच्छे से मैचेस जो है वो देखने को मिल नहीं पा रहा है, तो वो थोड़ा सा मज़ा जो है वो थोड़ा कम हो जाता है उससे। हालांकि ग्राउंड रियलिटी की चीज़ों को कवर करने का मौका मिलता है तो वो और भी ज़्यादा अच्छी बात है। तो देखिए, अभी हाल ही में आपने देखा जिस तरीके से रियल कश्मीर की बात करें, ileague में उनका परफॉर्मेंस, या हम जमशेदपुर एफसी के परफॉर्मेंस की बात करें, the way they have played against Punjab FC four nil, और इसके पहले भी जो परफॉर्मेंस चल रहा है after appointment of Khalid Jamil, and Real Kashmir में कौन है coach? Ishfaq Ahmad, Indian coaches. तो टॉपिक यही है indian कोचेस कि क्या हमारे क्लब्स, हमारी जो फ्रेंचाइजी है, हमारे जो मैनेजमेंट है, क्या वो ये चीज़ देख रहे हैं, नोटिस कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं कि आप indian कोचेस को जब चांस देते हैं, भाई वो तो आग लगा रहे हैं, ये तो दिख रहा है। आप देखिए, देखो मैं जमशेदपुर का थोड़ा सा कंपैरिजन करता हूँ, मैं स्कॉट कूपर को ये यहाँ पे कोई क्रिटिसाइज ट्रोल करने नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन एक होता है आप, आपके पास जिस तरीके से प्लेयर्स है या आप क्या कर सकते हैं बेटर, उसके बारे में सोच के आप चलते हैं। तो खालिद जमील की हम बात अगर करते हैं, अपने आप को ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड में। जमशेदपुर उनको मिड सीजन साइन करता है, एक भरोसा दिखाता है, वो साइन करते हैं। आप देखिए, उसके पहले मैं थोड़ा सा एक चेंजेस दिखा रहा हूँ, क्योंकि मैं जैसे एक प्लेयर को जानता हूँ, प्रोहत लाकरा, जो कि मेरे टीममेट रहे पहले। प्रोहत लाकरा की एक्चुअल पोजीशन जो है वो है साइड बैक है। स्कॉट कूपर ने उनको डिफेंसिव मिड भी ट्राई किया है। Defence Lakra is not defensive midfielder. पहले तो अगर आप वहां पे उनसे क्रिएटिव गेम प्ले की उम्मीद करोगे वो नहीं दे पाएंगे, ठीक है। आप वहां पर एक पोजीशन पे मतलब बंदे को फुलफिल करने के लिए अगर रखोगे, वो वहां पे करा था लकरा ने जो एज अ वहां पे सीडीएम खेला था, तो तो आप एज अ कोच क्या प्लेयर को पढ़ नहीं पा रहे, प्लेयर को रीड, उसका गेम क्या आपने एनालाइज नहीं कर पाए? ये मैं स्कॉट कूपर का एक मैं निकाल सकता हूँ, बोल सकता हूँ। आप देखिए खालिद जमील वो लकरा के साथ पहले भी काम कर चुके हैं, ही नोज उनको एक्चुअल साइड बैक, लकरा भी साइड बैक अगर पोजीशन पे देखेंगे, लकरा अब जमशेदपुर में अच्छा खेल रहा है। ये होता है कि आपका एक कोच आपको किस तरीके से ट्रेनिंग में देख रहा है और समझ रहा है कि इसको मैं कहाँ खिला सकता हूँ। अगर आप जमशेदपुर में देखते हैं, उन्होंने क्या बहुत बड़े बड़े कोई एक सिवेरियो की साइनिंग करी उन्होंने, कोई बहुत बड़े कहीं के प्लेयर तो नहीं ला लिए एकदम से जनवरी से, वही प्लेयर्स हैं, लेकिन वो किस तरीके से प्लेयर्स को यूज कर रहे हैं, किस टाइम पे किनका सब्सटीट्यूशन होना चाहिए, ये चीजें जो है खालिद जमील को थोड़ा डिफरेंट बना रही है।
तो मैं यही बता रहा हूं कि आप देखिए सुपर कप में उनका परफॉर्मेंस देखिए, उसके पहले तक का परफॉर्मेंस अलग करो, सुपर कप के बाद उनका एक मोमेंटम आप देखो, वो नॉर्थ ईस्ट को हराते हैं, वो केरला ब्लास्टर्स को हराते हैं और वो ईस्ट बंगाल से सेमीफाइनल में हारे। Then isl में फिर स्टार्ट हुआ तो देन नॉर्थ ईस्ट से ड्रॉ किया, मुंबई सिटी जैसी टीम को उन्होंने बीट किया जो कि आपको हजम नहीं होगी बात। देन बेंगलुरु के साथ उन्होंने ड्रॉ किया, देन रिसेंट उन्होंने पंजाब को कल जो है फोर नील हराया। तो आप चीजें देख सकते हैं खालिद जमील किस तरीके से प्लेयर्स को यूज कर रहे हैं वहां पर, किस तरीके से यंग प्लेयर्स को यूज कर रहे हैं। मेनली बात यह है सिवेरियो और उनके पास चीमा चुकू का जो कॉम्बिनेशन है उसको कैसे यूज कर पा रहे हैं। उस दिन आपने देखा सिवेरियो आके गोल मार के गए। तो ये चीजें जो है वो बता रही कि आप indian कोचेस पे trust तो दिखाइए, इवन आप indian नेशनल टीम के हिसाब से भी indian कोचेस पे trust दिखा सकते हैं। सेकंड एग्जांपल पे जाते हैं Ishfaq Ahmed, what he is doing for Real Kashmir. भाई यंग वहां के लोकल प्लेयर्स को प्रमोट करके, मतलब कि गेम टाइम देकर अच्छे फॉरेनर के साथ कंबाइन करके आप देखिए किस तरीके का गेम प्ले कर पा रहे हो। उनकी टीम में कोई बहुत बड़ी indian साइनिंग्स नहीं है उनकी टीम में, जिस तरीके की इंटर काशी के पास है, मोहम्मडन के पास है, है ना इन टीम, और जिस तरह की फंडिंग श्रीनिधि के पास है, but they are doing much better than Sreenidi. Mohammedan जैसी टीम को उन्होंने बीट किया उनके ही होम में। तो ये चीजें इशफाक अहमद अगर कर पा रहे हैं तो हम उनके ऊपर trust क्यों नहीं दिखा रहे हैं बड़ी टीम के लिए। हमारे कोचेस जो है isl टीम्स में असिस्टेंट, उसमें भी ऐसा है कि सेकंड असिस्टेंट कोच कुछ टीम में, तो ये क्यों हो पा रहा है? हम फर्स्ट असिस्टेंट के लिए भी उनके ऊपर trust नहीं कर रहे हैं और हेड कोच के लिए trust ही नहीं कर रहे हैं। कुछ ही टीम जैसे है ना, वो ये कि टेम्पररी कोचेस बना देते हैं, इंटरिम कोचेस की हाँ जब तक फॉरेनर नहीं मिल रहा आप बन के रहो। भाई trust दिखाओ ना, they can do much better if you believe. तो वो है, वो भी तो उनके ऊपर आएगा ना कि यार टीम मैनेजमेंट जो हमारे ऊपर trust दिखा रहा है हमको भी कुछ करना है। खालिद जमील वह है, उनके तरफ से रिजल्ट क्यों आता है वो आप सोचना चाहिए आपको भी। भाई उनके ऊपर लोग trust दिखाते हैं तो बंदा फिर उस हार्ड वर्किंग से काम करता है। आप उनको इंटरिम कोच बना देते हो, उसको पता है ये तो मेरी टेम्पररी जॉब है, मैं तो असिस्टेंट कोच ही हूँ, अब यहाँ जीते ना हारे ये तो मेरा तो कुछ होने नहीं वाला है। आप देखो आपने trust दिखाया क्लिफोर्ड मिरांडा पे, आ, उन्होंने सुपर कप विन करके दिया। trust दिखाना पड़ेगा ना हमारे कोचेस पे, सिंपल सी बात यहाँ आती है। तो इस टॉपिक में मैं यही डिस्कस करना चाहता हूँ कि हमको जो मैनेजमेंट है, एक तो कोच एजुकेशन प्रोग्राम्स बहुत बेटर करना ही है, प्लस हमारे कोचेस को आप इतना अच्छा एजुकेशन दे दोगे देन वो अपने आप को प्रूव करेंगे कहाँ पे बड़े लेवल पे। वो प्रो लाइसेंस भी कर रहे थे ना उनको, तो वो जगह तो दे नहीं पा रहे हो, तो फायदा क्या है? तो ये एक चीज मुझे ऐसी लगती है कि यार हमारे कोचेस पे भी थोड़ा थोड़ा trust दिखाना चालू करना पड़ेगा। अभी आप देखिए कि isl में खालिद जमील, अगर आप एक सही से बोलेंगे कि हाँ पूरी फुली कोचिंग जॉब अगर किसी को मिल रही है, खालिद जमील को ही मिली है, नॉर्थ ईस्ट में भी देन जमशेदपुर में भी। इसके पहले अगर कोई कोच बना भी है indian तो वो कुछ टाइम के लिए बना है बस, ऐसे ही हुआ है। तो ये भी वो चीज़ है कि अगर हमारी कुछ isl टीम्स में चार पांच कोचेस मिलेंगे तो हम हमारे ही कोचेस को शायद हम नेशनल टीम के लिए भी कंसिडर करना चालू करें, ये भी अच्छी बात हो सकती है, ये भी सोचना चाहिए हमको। हालांकि ये फैसला, ये हमारा एक डिस्कशन हो सकता है, फैसला तो isl मैनेजमेंट जो रहेगी टीम वो करेगी ना, isl की क्लब्स जो रहेंगे वो करेंगे, हम तो नहीं कर सकते। लेकिन हाँ, ये सोचना चाहिए उनको, और कोचेस को भी जो है वो अपने आप को प्रूव करना पड़ेगा अगर उनको चांस मिलता है तो। तो वही है कि अब जैसे इशफाक अहमद ने अपने आप को ileague में प्रूव किया, देन उनको चांस दे, मतलब देना पड़ेगा ना, बड़े लेवल पे चांस दे के देखिए, तब तो अब ileague में ही रहेंगे तो isl और ileague coaches को आप जो है वो indian टीम के हेड कोच के लिए आप कंसिडर नहीं करना चाहोगे, क्योंकि आप प्लेयर्स को तो करते नहीं तो कोच को कहाँ से करोगे, तो वो भी एक बात है। तो यही है मेरे दिमाग में जो कुछ चीज़ें चली, तो मैंने कहा कि मैं आपसे भी शेयर करूं और आप भी कुछ शेयर करिए, आपके क्या थॉट्स है इस बारे में कि indian कोचेस पे भरोसा पहले भी दिखाया गया तो उन्होंने अपने आप को प्रूव करके दिखाया है, और अभी भी अगर करके दिखा रहे तो क्या हमें या मैनेजमेंट को, ऑल indianfootball फेडरेशन को उनके हित में कुछ सोचना चाहिए। जो भी आपके थॉट्स है और इन दोनों कोचेस के बारे में भी आपके क्या थॉट्स है, ये मैं जानना चाहूंगा कि खालिद जमील एंड इशफाक अहमद जिस तरीके से अपनी अपनी जो लीग है वो ileague में एंड isl में जिस तरीके से टीम को खिला रहे हैं, जिस तरीके से प्लेयर्स के साथ वो काम कर रहे हैं, सबसे बड़ी बात यह है कि किस तरीके से प्लेयर्स के साथ काम कर रहे हैं कि प्लेयर्स अपना पोटेंशियल मतलब निकाल पा रहे हैं, तो वो चीज़ के ऊपर आपके क्या थॉट्स है, आप क्या चीज़ें महसूस कर रहे हैं, आप वो कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह आप indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।